नमस्कार। आप देख रहे हैं वीडियोस कहानियों का अनोखा अंदाज चैनल पर। अक्सर लोगों को दूसरों की खामियाँ निकालने में आनंद की अनुभूति होती है। नीचा दिखाने में एक सैडिस्टिक प्लेजर महसूस होता है। मगर आपसे बेहतर आपके बारे में, आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस के बारे में आपके अलावा और कोई नहीं बता सकता है। आज की कहानी कुछ इसी फलसफे पर आधारित है। एक बार एक लड़का अपने परिवार के साथ एक खेत पर रहता था। उसके पास एक आज्ञाकारी कुत्ता था, जो हर दिन लड़के के साथ झील के पानी से विभिन्न वस्तुओं को लाने का अभ्यास करता था। उसकी ट्रेनिंग चल रही थी। लड़का कभी गेंद फेंकता था तो कभी कुछ और। लड़का अपने कुत्ते को अच्छी ट्रेनिंग दे रहा था, क्योंकि वो चाहता था कि उसका कुत्ता पूरे इलाके में सबसे अच्छा शिकारी कुत्ता हो। लड़का अपने कुत्ते को जोरदार प्रशिक्षण दे रहा था और फिर कुत्ता इतना ट्रेंड हो गया था कि जब तक लड़का उसे आदेश नहीं देता था, कुत्ता अपनी जगह से नहीं हिलता था। धीरे धीरे सर्दी का मौसम आया, झील में माइग्रेटरी बर्ड्स भी आने लगे। शिकार के लिए यह अच्छा सीज़न था। लड़का और उसका कुत्ता झील में शिकार करने के लिए पहुँचे। लड़के ने देखा कि उसके सर के ऊपर माइग्रेटरी बर्ड्स मंडरा रहे थे। उसने धीरे से अपनी बंदूक को उठाया और एक क्रेन को निशाना बनाया। गोली लगते ही पक्षी झील के पानी में आ गिरा। लड़के ने अपने कुत्ते को झील से उसे उठाकर लाने का संकेत किया। मगर यह क्या? कुत्ता तैरने के बजाय झील के पानी पर चलकर गया। हाँ ये देखने वाला नज़ारा था। लड़का भी हैरान था कि कुत्ते ने पानी पर चलना कैसे सीखा। लड़के ने एक बार फिर ऊपर उड़ते हुए एक और क्रेन को निशाना बनाया और कुत्ते ने फिर उसी तरह पानी पर चलकर तैरे बिना पक्षी को मुँह में दबाकर वापस ले आया। लड़के के आश्चर्य का ठिकाना नहीं था। उसके कुत्ते में पानी पर चलने की अद्भुत क्षमता थी। यह तो एक तरह का जादू था। लड़का ये जानता था कि कोई भी उसकी इस आश्चर्यजनक बात पर विश्वास नहीं करेगा जो कुछ उसने अभी देखा था। फिर उसने तय किया कि इस अविश्वसनीय घटना को दिखाने के लिए वो अपने पड़ोसी को लेकर आएगा। लड़का पड़ोसी के घर गया और पूछा कि क्या वह अगले दिन उसके साथ शिकार पर चलेगा। पड़ोसी सहमत हो गया और अगली सुबह वो झील के पास अपने नियमित स्थान पर लड़के से मिला। दोनों माइग्रेटरी बर्ड्स के झुंड का आने का इंतज़ार कर रहे थे और जल्दी ही उनके ऊपर पक्षी मंडराने लगे। लड़के ने पड़ोसी को बंदूक देते हुए कहा, क्या देख रहे हो? चलाओ बंदूक। पड़ोसी ने गोली दागी और एक पक्षी झील के पानी में आकर गिरा। लड़के ने अपने कुत्ते को उसे लाने का संकेत किया और फिर चमत्कारिक ढंग से बगैर तैरे कुत्ता एक बार फिर पानी पर चलकर मुँह में दबाए क्रेन ले आया। लड़का गर्व से फूला नहीं समा रहा था। उसने अपने पड़ोसी से कहा, देखा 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 तुमने, कमाल हो गया ना, क्या सोचते हो? <laughs> पड़ोसी बोला, मैं कुछ कहने वाला नहीं था, लेकिन अब तुम कह रहे हो तो बता दूँ, तुम्हारा कुत्ता तैरना भी नहीं जानता है। लड़के को अविश्वास नहीं था। कुत्ते ने जो कुछ किया वो तो एक चमत्कार से कम नहीं था, मगर उसके पड़ोसी ने कुत्ते की एबिलिटी की तारीफ़ करने के बजाय उसमें दोष निकाला। कहानी खत्म। देखें, क्या सीखा हमने इस कहानी से? यही कि यह देखा गया है कि लोग अक्सर दूसरों की क्षमताओं या उपलब्धियों को कम कर देते हैं, क्योंकि वे खुद उन उपलब्धियों को पूरा करने में असमर्थ हैं। मगर आप अपना मॉरल नीचे नहीं होने देंगे। आगे और बस आगे बढ़े और खुद को बेहतर बनाने का काम करते रहें। सकारात्मक मानसिकता बनाए रखना सफल होने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। इसके अलावा ऐसे लोगों से सचेत रहें जो आपको आपके उत्कृष्ट कार्यों के लिए श्रेय देने में कंजूसी महसूस करते हैं। वैसे भी अन्य लोगों की सफलताओं को दरकिनार कर उनमें कमियाँ निकालना मानसिक कुंठा की एक निशानी है। अगली बार फिर सुनेंगे एक और अद्भुत कहानी, जानेंगे ज़िंदगी का कोई नया फलसफा, कोई नई सीख, ऐसे ही अनोखे अंदाज में। और आप, आपसे आग्रह करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए नई कहानियों के अलर्ट्स के लिए।